बॉलिवूड से एक और बुरी ख़बर सामने आ रही है एक दिग्यच डारेक्टर और राइटर हम सबको अलविदा कहके जा चुके हैं कौन है वो शक्स आईए बताओ मैं आपको अलो दोस्तो मैं अभी शेक और आप देख रहे हैं भूगल बॉलिवूड दोस्तो फिल्मेकर सागर सरहदी की अगर हम बात करें तो वो शॉर्ट स्टोरी राइटर थे और उन्होंने काफी ज़दा नाटिक भी लिखे थे उर्डू में लेकिन उनकी पहचान हुई फिल्म कभी कभी से क्योंकि उस फिल्म के उन्होंने डायलेग्स लिखे थे तो अब खबर सामनी ये आ रही है कि काफी लंबी बिमारी से जूंजने के बाद अब वो इस फानी दुनिया को अलविदा कहके जा चुके हैं यहां सागर सरहदी जिन्होंने काफी मूवी के स्क्रीन के लिखे और काफी मूवी के डायलिंग्स लिखे हैं वो हम सबको अलविदा कहके जा चुके हैं उन्होंने एक मूवी भी बनाई थी जिसका नाम था बजार जो 1982 में रिलीज होई थी जिसमें आपको नसिरुदिन शास, मिता पाटल और भी कई दिगज कराकार नजर आये थे अगर हम बात करें सागर सरहदी की तो उन्होंने यस चोपड़ा के साथ टाया भी किया था उनकी फिल्म सिल्सिले के लिए और अपनी मूवी के कारण उनको अच्छी पहचान भी मिली थी और उनको काफी सदा आवार्स के साथ सनमानित भी किया था लेकिन अब खबर सामने ये आ रही है कि इस दिकच डारेक्टर और फिल्मेकर का निधन हो चुका है काफी कलाकारों ने अपने सोशल मीडिया पे आके इनको श्रधांजली दी है हंसल महता से लेके जैकी श्रॉफ तक सब ने इनके बारे में पोस्ट किया है और उनको श्रधांजली दी है और भूगल बॉलिवूड की टीम दुआ करती है कि इनकी आत्मा को शांते मिले